जय हिंद साथियों, देर से आने के लिए माफ़ी चाहते हैं। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बता दिया था कि नेक्स्ट वीडियो हमारी फास्फोरस के ऊपर होगी, तो आज की वीडियो में हम फास्फोरस के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे कि हमने नाइट्रोजन वाली वीडियो में बताया था, ऐसे ही हम आज फास्फोरस के बारे में डिस्कस करेंगे। फास्फोरस, इसका जो आ, सूत्र होता है या इसे जिस नाम से हम जानते हैं पी टू ओ फाइव, इसका सूत्र ही कह लीजिए, इसका जो सूत्र होता है वो पी टू ओ फाइव होता है। अब ये भी नाइट्रोजन की तरह है, जिस प्रकार नाइट्रोजन मोमेंट गति में रहती थी मृदा में, उसी प्रकार फास्फोरस भी मृदा में मोमेंट गति में रहती है कि ये चल अवस्था में रहती है। पौधे इसे एच टू पी ओ फोर और एच पी ओ फोर ये दोनों ऋणात्मक होते हैं। ऋणात्मक होने के साथ साथ बात करते हैं H two P O four, ये होता है डाई हाइड्रोजन फॉस्फेट। जो पौधे इसे प्राप्त करते हैं H two P O four को, वो डाई हाइड्रोजन फॉस्फेट के रूप में प्राप्त करते हैं। अब बात करते हैं हम एच पी ओ फोर, इसे फास्फोरिक एसिड भी कहते हैं, लेकिन जो इसे कहते हैं हाइड्रोजन फॉस्फेट। पौधे इसे डाईहाइड्रोजन फॉस्फेट के रूप में प्राप्त करते हैं। जिस प्रकार पौधे नाइट्रोजन को नाइट्रेट और अमोनिया के रूप में प्राप्त करते थे, उसी प्रकार फास्फोरस को पौधे डाईहाइड्रोजन फॉस्फेट और हाइड्रोजन फॉस्फेट के रूप में प्राप्त करते हैं। अब ये पौधों में क्या कार्य कार्य करती है और क्या इसके लक्षण होते हैं? ये पौधों में बीज की गुणवत्ता को बढ़ाती है, बीज में भार को बढ़ाती है, जड़ों का विकास तेजी से करती है। होते हैं यानी कि वर्क क्या होते हैं पौधों में इसके। अब इसके पौधों में क्या कार्य होते हैं, ये पौधों में क्या कार्य करता है। नंबर एक, ये पौधों में रेजिस्टेंस पावर यानी कि प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करता है, जैसे कि रोगों से लड़ने की क्षमता। पौधे में कुछ रोगों से लड़ने की क्षमता होती है और कुछ कीटों से लड़ने की क्षमता होती है। कुछ रोग ऐसे होते हैं पौधों में जो लग जाते हैं और कि कुछ कीट ऐसे होते हैं जो पौधों में लग जाते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो नहीं लग पाते। उस जो रोग लग जाते हैं वो तो लग ही जाते हैं, लेकिन जो रोग नहीं लग पाते हैं उन्हें कहते हैं प्रतिरोधक क्षमता। वो प्रतिरोधक क्षमता के कारण ही नहीं लग पाते। क्या होता है? प्रतिरोधक, पौधों में प्रतिरोधक क्षमता लाता है। नंबर एक। नंबर दो, या कह सकते हैं जिस क्रिया के दौरान माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक और कोशिका भित्ति इनकी उत्पत्ति होती है या उनकी संरचना होती है, उस क्रिया को ये तेजी से बढ़ाने की का भी कार्य करते हैं। नंबर दो क्या होगा? क्रियाओं को बढ़ाने का कार्य, क्रियाओं को बढ़ाने का कार्य भी ये कर। और प्यूरिन, प्यूरिन जो एंजाइम है उन एंजाइम की क्रिया को बढ़ाने का कार्य भी ये करता है। कौन? फास्फोरस। जो फास्फोरस है ये न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लियोप्रोटीन और प्यूरिन आदि जो एंजाइम है उनका ये अवयव होता है। अवयव का मतलब है कि उनकी क्रिया को ये बढ़ा। और एडीपी, ये हम कह सकते हैं एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट और एडिनोसिन डाइफॉस्फेट जो क्रिया होती हैं, यह कह सकते हैं कि जब पौधे में ये ये दो क्रिया होती हैं, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट और एडिनोसिन डाइफॉस्फेट वाली जो ये क्रिया होती हैं, इन क्रियाओं में क्या होता है कि ये दोनों क्रिया ऊर्जा संबंधी क्रिया होती हैं और इन क्रियाओं को करने के लिए भी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो उस ऊर्जा को हमारा फास्फोरस इन दोनों क्रियाओं को प्रोवाइड करवाता है या इन दोनों क्रियाओं को फास्फोरस ये जो ऊर्जा की आवश्यकता होती है उन्हें प्रदान करता है। नंबर पाँच, फाइटिन और फास्फोलिपिड। प्रत्यक्ष रूप से फाइटिन और फास्फोलिपिड और इसके अलावा अप्रत्यक्ष रूप से अप्रत्यक्ष रूप से श्वसन दर तथा नाइट्रोजन आदि की क्रियाओं को भी बढ़ाने का कार्य करता है। हम इसे फलीदार फलीदार या कह सकते हैं, फलीदार का अर्थ है जैसे कि आपकी लेग्यूम फसल है, या कह सकते हैं, लेग्यूम फसलों का अर्थ हो गया जैसे दाल वाली फसलें हैं, उन फसलों में या फलीदार फसलों में अगर ये फास्फोरस दिया जाए तो ये उन फसलों में क्या कार्य करता है कि फलीदार फसलों में ये राइजोबियम जो जीवाणु होता है, जो बैक्टीरिया राइजोबियम होता है, उसकी संख्या को बढ़ा देता है। उसकी संख्या को किस प्रकार से बढ़ाता है ये भी हम बताएंगे कि उसकी संख्या को ये क्या करता है, ये जो गांठों की संख्या होती है उसे बढ़ा देता है। और जब गांठों की संख्या बढ़ जाती है तो फसलें क्या कार्य करती हैं, जो राइजोबियम बैक्टीरिया होता है ये वायुमंडल की नाइट्रोजन को पौधों की जड़ों में फिक्स कर देता है। इसीलिए इसे फलीदार जो फसलें होती हैं उनमें देने से कि इस पोषक तत्व की अगर कमी हो जाए तो उसके क्या लक्षण दिखाई देंगे। नंबर एक, विकास दर, जो विकास की दर है, डेवलपमेंट रेट है, वो क्या हो जाएगा, घट जाएगा। जो विकास की दर है वो घट जाएगी और जो जड़ों का विकास है वो भी रुक जाएगा। नंबर दो आता है अभावग्रस्त, या कह सकते हैं जिन पौधों में फास्फोरस की कमी हो जाती है उस पौधे की पत्तियां ज़्यादा गहरी हरी हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? गहरी हरी, गहरी हरी हो जाती हैं। और इसके अलावा पत्तियों का जो रंग हो जाता है वो बैंगनी हो जाता है। पत्तियों का रंग कैसा हो जाता है? बैंगनी हो जाता है। पत्तियां गहरी हरी तो हो ही जाती हैं, लेकिन बाद में पत्तियों का रंग कैसा हो जाता है? गहरा, पत्तियों का रंग बैंगनी हो जाता है। कैसा कैसा हो जाता है? बैंगनी हो जाता है। अब बैंगनी किस कारण से होता है वो कारण भी हम आपको बताएंगे। जब पत्तियों में या कह सकते हैं पौधों में फास्फोरस की कमी हो जाती है तो फास्फोरस की कमी होने के कारण प्रोटीन की मात्रा घट जाती है और शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है। शर्करा यानी कि जो हमारी शुगर होती है, शुगर की मात्रा बढ़ जाती है और प्रोटीन की मात्रा घट जाती है, क्योंकि जो फास्फोरस है वो प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया में भी हिस्सेदारी पूरी पूरी करता है, इसीलिए प्रोटीन की मात्रा घट जाती है और शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है। इसीलिए पत्तियों में एक लवक उत्पन्न हो जाता है। वो कौन सा लवक है? एंथोसाइनिन।
ये एंथोसाइनिन नामक वर्णक उत्पन्न हो जाता है, जिसके कारण पत्तियों का रंग कैसा हो जाता है? बैंगनी रंग हो जाता है। अब ये बैंगनी पत्तियां क्या कार्य करती हैं कि बाद में ये बढ़ना प्रारंभ करती हैं, और ये पत्ती कैसी बढ़ना प्रारंभ करती हैं? ये इस तरीके से मुड़ना प्रारंभ हो जाती हैं, अंदर की तरफ मुड़ना प्रारंभ हो जाती हैं, या कह सकते हैं कि पत्तियां सिकुड़ने लगती हैं। कमी को हम किस प्रकार पूरा कर सकते हैं, या कौन सा खाद देकर या किस तत्व को देकर हम इसकी कमी को पूरा कर सकते हैं। नंबर एक आता है डीएपी। अब डीएपी में दो पोषक तत्व होते हैं, एक तो 18% नाइट्रोजन होती है और दूसरा 46% फास्फोरस होती है इसमें। अब डीएपी में दो पोषक तत्व होते हैं, एक तो 18% नाइट्रोजन और दूसरा 46% फास्फोरस। नंबर दो आता है हमारा बोन मिल, या कह सकते हैं हड्डी की खाद। हम हड्डी की जो खाद होती है उसमें 22%, कितना? 22% फास्फोरस पाया जाता है। कितना? हड्डी की खाद में 22% फास्फोरस पाया जाता है। नंबर तीन आता है डाई कैल्शियम फॉस्फेट। नंबर तीन आता है डाई कैल्शियम फॉस्फेट। इसमें 34 से 39% फास्फोरस पाई जाती है। बहुत से खाद हैं जिनको देने के बाद हम फास्फोरस की कमी को पूरा कर सकते हैं, जैसे कि सिंगल सुपर फास्फेट है, डबल सुपर फास्फेट है, ट्रिपल सुपर फास्फेट है। इनमें जो फास्फोरस का या कह सकते हैं जो रेशो है वो बढ़ता चला जाता है। इसी प्रकार हम फास्फोरस की कमी को पूरा कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद साथियों।